नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूँ कि कल जो है सुनवाई होने वाली है, जो याचिका pcs में स्केलिंग को लेकर के डाली गई थी, अभी वो डेट कंफर्म हुई है कि कल होगी। तो जो भी सूचना होगी वो आप सभी लोग को दिया जाएगा और शाम के समाचार में आप सभी लोग से डिस्कस करूँगा न्यूज़ जो कि लोक सेवा आयोग से रिलेटेड है, और एक न्यूज़ है lt grade के रिजल्ट को लेकर के क्या सूचना आ रही है, इसके बारे में आपसे थोड़ा सा डिस्कस कर लूँ। और तो जी हाँ दोस्तों, देखिए मैं आपको बता दूँ कि जो सीबीआई जांच हो रही थी इसके मैटर को अभी जो है आयोग से खबर मिली है कि जांच इसके बारे में बात करी जा रही है कि जांच अभी जो है ठप हुई पड़ी है और कोई जांच नहीं हो रही है। और सीबीआई ने अभी कौन-कौन सी जांच के लिए कार्रवाई की है, और इसमें सबसे महत्वपूर्ण न्यूज़ ये है कि जो छात्र संघर्ष समिति के प्रवक्ता हैं उन्होंने क्या कहा है, ये आप सभी लोग को सूचित करना है। देखिए सीबीआई ने कौन-कौन सी कार्रवाई की है। सीबीआई ने अभी तक pcs 2015 में एफआईआर दर्ज कराई है, और जबकि एपीओ 2010, लोअर सबऑर्डिनेट 2013 और pcs जे 2013, आरओ आरओ 2013 व सीधी भर्ती के तहत हुई मेडिकल अफसर की नियुक्ति के मामले में पीई दर्ज कराई गई है। और मेरे आप सभी लोग प्लेलिस्ट में जाएंगे या वीडियो हिस्ट्री में जाएंगे, पीई क्या होता है इसके बारे में भी मैंने आपको एक वीडियो बना के दे दिया है पहले ही। तो देखिए क्या कहना है जो कि छात्र संघर्ष समिति के प्रवक्ता हैं, उनका कहना है कि सीबीआई की जांच समयबद्ध कराने के लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका दाखिल करने वाले हैं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के प्रवक्ता अवनीश पांडे मौजूदा स्थिति से काफ़ी आहत यानी काफ़ी दुखी हैं। कहते हैं कि प्रदेश सरकार की जिम्मेदारी है कि वह सीबीआई की जांच समयबद्ध कराए, लेकिन ऐसा नहीं किया जा रहा है। इससे जांच की प्रक्रिया लंबी खींची, खींची जा रही है। मौजूदा स्थिति को देखते हुए आने वाले कई सालों में कोई निष्कर्ष निकलता नजर नहीं आ रहा है। कहा कि सीबीआई की सुस्ती का दुष्परिणाम प्रदेश की भाजपा सरकार को आने वाले चुनाव में भुगतना पड़ सकता है। ये जानकारी उन्होंने दी है। तो जाहिर सी बात है काफ़ी लंबे समय से सीबीआई की जांच चल रही है, जो कि हमें लगता है 2018 से ही शुरू है, लेकिन अभी तक कोई निष्कर्ष वगैरह नहीं आ पाया है। जिनमें से दो ही चीज़ हुए हैं, एक एफआईआर हुआ है और कुछ एग्जाम में पीई दर्ज की गई है। पीई क्या होता है इसकी वीडियो मैंने आप सब लोगों को बता दी है। तो आइए हम बत-, आज चर्चा करेंगे lt grade के रिजल्ट को लेकर के, जो दो सब्जेक्ट की रिजल्ट रुकी हुई हैं और उनकी नियुक्ति को लेकर के एक वीडियो के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। तो उनके लिए भी जो आइए देखते हैं। देखिए सूचना ये आ रही है कि lt grade के जो नियुक्ति को लेकर के अभ्यर्थी जो है एकजुट हो रहे हैं और निर्देशालय का घेराव करने की जो अपनी प्रक्रिया और रणनीति बना रहे हैं। तो इसके बारे में आप सब लोग से एक छोटा सा डिस्कस करूंगा जो समाचार आ रही है, और lt grade के जो रिजल्ट है, जो बनारस में एसटीएफ जांच चल रही है, उसके बारे में भी तेज़ी लाने के लिए वो लोग अपना प्लानिंग कर रहे हैं। तो इसमें यह है कि चयन होने के पाँच महीने बाद भी नियुक्ति न मिलने से lt grade शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 के चयनित अभ्यर्थियों में निराशा व्याप्त है। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। अभ्यर्थी ने अब आर पार की लड़ाई का ही मूड बना लिया है। इसके तहत 28 जुलाई को अभ्यर्थियों ने शिक्षा निर्देशालय प्रयागराज को घेराव करेंगे, यानी कल उनका घेराव होगा। कल क्या निष्कर्ष आएगा, जो भी सूचनाएं होंगी आप सभी लोग को तुरंत चैनल के माध्यम से दे दिया जाएगा। कल याचिका की भी सुनवाई है, क्या होगा उसके बारे में भी सूचना आप सभी लोग को दे दिया जाएगा। और जो रिजल्ट है इसके बारे में भी, lt grade की जो दो सब्जेक्ट की रिजल्ट है इसके बारे में भी कल कुछ ना कुछ डिस्कस किया जाएगा। यही सूचना अभी तक निकल के आ रही है। तो जैसा भी अपडेट होगा चैनल के माध्यम से छोटी और बड़ी सभी सूचनाएं आप सभी लोगों को दी जाएंगी। चैनल पे जो नए आ रहे हो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।